नमस्कार दोस्तों, Learner.com में आपका स्वागत है आज Camry Hybrid जो की एक बहुती एडवांस सेल्फ चार्जिंग एलेक्टिक वीकल है उसके Energy Monitor के बारे मैं आपको बताएंगे Energy Monitor बेसिकली एक डिस्पले होता है जिसमें कि आप देख सकते हैं कि आपकी जो गारी है वो इस समय बैटरी पर operate हो रही है या फिर engine से operate हो रही है या फिर दोनों से और साथ ही ये भी पता लगता है कि किस समय बैटरी चार्ज की जा रही है automatically तो इन सब चीजों को देखने के लिए हाला कि गारी चलाते समय आप personally इन चीजों को अगर ना भी देखें तो भी चलता है अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप energy monitor screen पर जा सकते हैं इसके लिए आपको करना क्या है आप सब से पहले menu पर जैसी click करेंगे तो यह main menu से में already open है इसमें आप information पर click करते हैं information पर click करते ही यह energy monitor display है तो इसमें आप इस समय देख सकते हैं यह गारी इस समय पर already हम ignition इसका on कर चुके है बट क्योंकि यह hybrid vehicle है तो इसमें electric as in engine जो होता है वो start नहीं होता है तो इस current condition में vehicle is ready to drive बट अभी कोई भी movement नहीं दिखाए दे रही है बैटरी around 50% charge है अब देखें आप तो जैसी ही गाड़ी काभी देट से अभी इसमें start थी तो engine automatically start हो गया है और अब वो battery को charge करने लग गया है तो अब अगर हम मानली जीए parking mode से drive mode पर गाड़ी को डालते है तो उस condition में जैसी हम movement करेंगे आप देखेंगे कि engine जो है अब wheels को भी power दे रहा है तो ये सभी जो भी display यहाँ पर आता है उसमें आपको सिर्फ यही पता लगता है कि current condition में जो गाड़ी है वो किस तरह के mode से operate हो रही है जो सब कुछ आपको energy monitor में दिखाई देता है और क्योंकि यह self charging hybrid vehicle है तो काफी अच्छी mileage भी देता है अब आप around 23 की mileage देता है and same चीज आप energy monitor के थूँ देख सकते हैं I hope आपको यह वीडियो समझ में आया होगा तो हमें support करने के लिए please हमारे channel को subscribe कीजिए thank you very much